दोस्तों बहुत अच्छी दवाईयां हैं साइटिका की होमेपथी में आपका साइटिका बिल्कुल जड़ से ठीक हो सकता है नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर बैसाग जाजोदिया आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं निरामया हेल्थ सेंटर में मैं डॉक्टर सावन जाजोदिया दोस्तों आज के इस वीडियो में हमें बहुती कॉमन प्रोब्लिम जिसका नाम है साइटिका उसकी होमेपेतिक दवाईयों के बारे में बताएंगे बिल्कुल बहुत जरूरी है आपके लिए जानना तभी आप पूरी तरह से इसको ठीक कर सबसे पहले हम जानते हैं साइटिका क्या है ऐसा दर्द जो कमर से होते वे कूले से होते वे यानि कूले से होते वे जांगो के पिछले हिस्से से पाओ के पिछले हिस्से से होते वे उंगलियों तक जाता है पाओ के उंगलियों तक यह दर्द साइट से भी जा सकता है यानि कुले के साइट से होते हुए, जांगो के साइट से होते हुए, पाओ के साइट से होते हुए, उंगलियों तक भी जा सकता है, ऐसे पेन को हम साइटिका बोलते हैं, इस पेन के साथ आपको जलन भी हो सकती है, पाओ के निचले इसे में, जलन के साथ-साथ पाओ में हो सकती है और सुनापन भी लग सकता है सुनापन यानि नमनेस तो यह पेन जो है यह जैनरली जिसको इसको हम रेडियेटिंग पेन बोलते हैं बिकाज यह कमर से पाउं तक रेडियेट हो रहा है शूटिंग पेन भी हम इसको बोल सकते हैं जैनरली पेन जो है जब आप बैठत बैक बेंड करने से यह पराम मलता है रिलीफ मिलता है हम यह जानते ही कि इसको साइटिक का पोलते क्यों है प्लकुल अचली देखिए हमारा जो जो यह पेंड का जो आपकोस देख सकते है न कमर से होते हुए पैर के पिछले से से उंगलियों तो जाता है एक नर्व होती है जि जहां जहां वो नर्व जाती है उसी उसी रूट में आपको यह सारी प्रॉब्लम्स यह सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं तो इसी वजह से साइटिक नर्व के नाम पर ही इसका इस पेन का नाम पड़ा साइटिका तो दोस्तों यह साइटिक नर्व क्यों कंप्रेस होती ह यानि अब हम जानते हैं कि sciatica के कारण क्या है causes of sciatica और ये एक बात और ये दोनों तरफ हो सकता है विदेबना ये दोनों पेरों में नर्वें रहती मुझे 이 और ये ब्रीमिश कॉसकता है लेफ्ट में भी हो सकता है दोनों में वह सकता है जन्रली एक साइड में देखा जाता है सबसे पहला कारण है साइटिक का meetings push unserer Large इसलिप डिस्क हर्णियेटेड डिस्क जनरली जब MRI होता है ना MRI में देखा जाते हैं कि अगर यहां कहीं भी कंप्रेस हो गया तो सबसे मेजर रीजन इसका डिस्क हर्णियेशन यह जिसको आम वासा में बोला जाता है तो साइटिक नर्फ को दबाने से जो साइटिक नर्फ का एरिया है जैसे पहले हमने बताया कि लोग से लेकर पाउं तक जो उसका एरिया है उस ए प्रिंफयक के वहां पर एगर जबने सोसे अटी का और जहां से साइटिक नर्फ का ओरिजीन होता है जो स्पाइनल कल और के वहां पर अगर गांप्रेशन हो जाए तो उसको बार कैनाल स्टीनोसिस यानि कहीं भी अगा साइटिक नर्फ कंप्रेश हो रही है तो सिम्टम्स पूरे नर्फ में ही दिखाई देंगे बिल्कुल इसके बाद है डिजेनरेटिव डिस्क डिसॉर्डर डिजेनरेट हो जाए जो जेनरली एज बढ़ने के साथ-साथ होती है हम आफ्टर 40, 45 या 50 यह के बाद इसको देखते हैं डिस्क का जो जेल है वो सूखने लगता है जिसकी वज़े से फिर साइटिका डेवलप हो सकता है Spondylolisthesis यानि एक हड़ी जब दूसरे हड़ी के उपर चड़ जाती है खास करके अगर L4, L5, L4 के उपर चड़ जाए तो हम यह प्रॉब्लम देखते हैं जो जेनरली चोट वगरा लगने के बाद हो सकती है या अगर आपका पॉस्चर अच्छा नहीं है तो भी हो सकता है साथ इसाथ अगर यह प्रॉब्लम जो है哦 ? प्रेगनिंसी के टाइम पर भी देखी जाती है प्रेगनेंसी के टाइमपर बहुट करव ब distintos स्टे कि बाड्यम में बढ़ सते हैं यह कई बार प्रेगनेंसी में भी देखा जाता है तो प्रेगनिंसी में अगर आपको है तो घब कैंने है नहीं प्रेशर पीचे डूटा है तो बहुत जादा लोड पड़ता है और वह डिस अहां पर सिलिप हो जाता है अब यह जानते है कि कौन लोग साहिटीका के जादा रिस्क पहे यानी किन को ऐने के चांसें से जादा है जैसा हमने बताया इसके कारण जो है slip disk यह जो major reason है तो आप यह समझे कि slip disk का major कारण क्या है जो लोग जादा time तक एक ही position में रहते हैं यानि जिनका office work है बहुत जादा देर तक वो बैठे रहते हैं इस पर बिना rest लिए काम करते हैं या या जो driver वगया है क yapıl़ी कि पर आप बेठे हैं अफिस में हो या कहीं पर भी बैटे हैं हम लोग generally सामने की गुख के बैठते हैं कमर जो है वो बेंड रहता है अगर आप स्ट्रेट बैठें तो आपको यह प्रॉब्लम नहीं होगा लेकिन सामने की तरफ जुखते हैं तो सामने जैसे आप जुखते हैं तो पीछे की तरफ वो डिस्क बल्ज हो जाता है और यह बहुत लंबे टाइम तक चलता रहता है इस व अगर ऊठके थोड़ा सा चल लीजिए दूसरी बात है बैक को एक्सेंट किजिए पिछे की तरफ थोड़ा सा बैक को एक्सेंट कीजिए तो सामने की तरफ चुखते हैं वो आप काउंसरे हो जैड़ा बैलेंस हो जाएगा बिलकुल यह बहुत इंपोर्टेंट हैं यह सबस weightlifting का आपका काम कंभा है, आपको ऐसा काम करते हैं, यहां पर को वजयन उठाना परता हो, एजो weightlifters, कई बार की होता है, वो गलत तरीके से वजयन उठा लेते हैं। अचानक आप और आपने गलत तरीके से वजयन उठा लिया, तो भी यह problem हो सकती है। अचानक वेट उठाने से मुझे एक मूवी मैंने देखी थी अक्षय कुमार की, उसमें उन्होंने अंडर्टेकर को उठाया था, तो उसके बाद उनको स्लिप डिस्क हो गया था, तो कभी भी आप अगर बहुत जादा वेट सडेनली उठा लेना, तो लोड कहां पे जाता है, बैक पे जाता है, और वो डिस्क बल्ज हो जाता है, ठीक है, यह तो सडेनली हो जाता है, भारी बहुत जादा वेट उठाने से, जो लोग डेली बेसिस में थोड़ा थोड़ा वेट उठाते हैं, और गलत तरीके से वेट उठाते हैं, उनका क्या है कि डिस्क बल्ज करते हैं खास करके जो चकलते हैं या जो लोग दुकान के शटर वगए Rendर उठाथे न वाउज़ GP के यह भिर प्रॉबम डेवलप करने में, दोस्तों अब हम जानते हैं कि साइटिका की होमेपेथिक मेडिसिन कौन-कौन सी है, यह जो भी मेडिसिन हम बताएंगे, यह दोस्तों बहुत ही एफेक्टिव है, हम क्लिनिक में इनको रेगुलर्ली यूज करते हैं, और बहुत मार्वेलस इनके यह जाता है, यानि कमर में दर्द होता है और वो पैर के पीछे की तरफ से होता हुए उंग्लियों में जाता है, लेफट साइड में, तो अगर आपको लेफट साइड में साइटिका है, तो कोलोसिन 30 आपको दिन में दो बार सुभे और शाम को खाली पेट में लेनी है, दो यह अगर आपको Siatika राइड साइड में है तो आपको कोलोसिंत नहीं लेनी आपको MagPhoz 200 पोटेंसी में लेनी है सुभह और शाम को 2-2 बुंदे खाली पेट में दोस्तो Siatika की थर्ड मेडिसीन है Rustox Rustox 200 पोटेंसी में लेनी है बहुत ही effective medicine है sciatica की खास करके ऐसे लोग जिनको sciatica because of weight lifting, because of some sports injury, इसकी वज़े sciatica हो जाता है, तो इसमें symptom क्या रहता है, जब आप एक जगा पर बैठते हैं और बैठने के बाद जब आप उठते हैं तब आप हो severe pain रहता है, जिसको हम pain on first movement बोलते हैं, ऐसा ही pain तब भी होत जब उठते हैं, और जब आप उठके चलते हैं, चलने से फिर pain आपका relief हो जाता है, यानि pain जो है वो better हो जाता है with walking, with motion, और rest जब आप कर रहे हैं, तो आपका pain aggravate होता है, और intensity pain की बहुत जादा होती है on first movement, जब आप उठते हैं, तो यह rust-ox का typical symptom है, ऐसा अगर आपको symptom है तो आपको Macphos right-sided और Colosynth left-sided remedy के साथ rust-ox को combine करना है, यानि अगर आपको rust-ox के symptom है, तो आपको rust-ox लेना है, प्लस जिस भी side आपको sciatica है, उस side की medicine आपको साथ में लेनी है, rust-ox आपको 200 power में, दो बुंत करके सुबह और शाम लेनी है, दूसरी दवाई के साथ 10 minute का gap होना इसके बाद हमारी next medicine है, nephelium 30 potency में, अगर आपको sciatica के साथ numbness है, यानि सुनापन है पाउ में, तो सुनापन अगर आपको है, तो आपको हो सकता है, पाउ में strength भी कम फील हो रहा हो, sensation कम फील हो रहे हो, तो आपको nephelium add कर देना है, बाकी दोनों medicines के साथ, ये medicine आपको 30 power अगर में, दिन में दो बार, सुबह और शाम आप खाने के बाद इसको ले लेजे, दो बुन जो है वो directly आपको जीप के उपर लेनी है, जो भी दवाई हमने बताई, वो directly over tongue लेनी है, जीप के ओपर डेरेक्ली, दो मेडिसिन हम आपको और बता रहे है, ये medicine साथ को आपको sci तो आपको दो मेडिसिन्स और एड करनी है इनका नाम है आर्णिका और हाइपेरिकम अर्णिका मॉंटाना 200 यह दोनों मेडिसिन्स दो बुंदे सुभह और शाम को आपको बागी दवायों के साथ लेनी है लेकिन तभी लेनी है जब आपको साइटिका डेवलप हुआ है इंज कोट लगने की वजह से और दोस्तों दो तिन बातों का और ध्यान रखिए जैसा हमने आपको बताए पॉस्चर बहुत इंपोर्टेंट है ज्यादा देर एक ही टाइम पे एक ही प्लेस पे बैठे मत रहिए बीद बीच में रेस्ट लेते रहिए बैक एक्स्टेंशन एक्सर करते हैं और दूसरी बात है गरम सेख कीजिए बैक में तो आपको बहुत जल्दी आपका थीक हो जाएगा और अगर आप स्ट्रेंध्निग एक्सराइज कर लेंगे जब आपका सायटीक हो जाएगा उसके वाद आपको सायटीक का दुबारा नहीं हो भा तो हो मेर्तिक मेलि तो हमारे चैनल को जरूर सा सब्सक्राइब कीजिए अगले वीडियो में फिर मिलेंगे आप से तब तक के लिए थैंक यू